असलाम अलेकुम डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है तैमूर परवेस आज चार्ट करते हैं आटो कैट 2015 में लेसन नमबर 26 अजके इस लेसन में हम देखेंगे फुल डिस्क्रेप्शन अबाउट डिमेंशनल टूल बार ठूर डायर हमने पहले भी इबर की थी दुबारा से कर रहे है और जो पहले की थी उस में हम Wick कुछ हम रहे हैं चूँल कुछ में कुछ टूल ना रहे थे दैले वाली से तो वो आज हम करेंगे उसके पाद है leader, quick leader क्या होता है, tolerance क्या होता है, center mark, dimensional edit, dimensional text edit and dimensional update, dimensional style तो आज लेसन में हम इन चीज़ों के पर discuss करेंगे कि यह क्या होती है और इन पर काहँ, कैसे यह जाते है तो उसके लिए में AutoCat को open करता हूँ तो आज के लेसन में हमने dimension के उपर काम करने है तो dimension एक तो हमारे पस यहां पर यह एनुएशन पर आपर dimension is के उपर भी discuss करेंगे और उसके बाद अनुएट्स पर आप क्लेक करें तो यहां पर आप पर यहां भी dimension is के उपर भी discuss करेंगे और multi ladder क्या होता है, क्योंक्त लेडर क्योंपर हम इंचाले next lesson में देखेंगे और next lesson में काम करेंगे यह होता scale list कि उनके ओपर भी हम discuss करेंगे क्या क्या चीज़े ओके तो dimension के लिए मैं एल इंटर करता हूँ अब dimension में क्या क्या चीज़े हैं सबसे पहले आप पास आ जाता जी purpose of quick later आ जाता है quick later क्या होता है quick later होता है आपका के अगर आप for example आपने कोई भी area या कोई में एक rectangle for example draw करता हूँ इस rectangle में काफी सारी चीज़े हैं के circle आ गया जी एक और circle आ गया for example और इसको आप नाम देते हैं लग-लग से हर एक चीज़ को एक यहां से draw में जाता हूँ और देखता हूँ जी और कौन कौन से चीज़े और इसके लब एक catch आ गया या पर वाइप आउट आ गया line एक R का गयी for example 3.R का गयी तो यह कुछ चीज़ें for example यहां पर आ गया एक rectangle हो रहा गया तो अब इन सब के सब को आप यहां से देखना चाहरा है इनको add करना चाहरा है देखना चाहरा है तो उसके लिए आप quick leader यूज़ करते हैं आप अपने mention करना है तो आप उसके लिए quick leader यूज़ कर सकते हैं और add leader पे click करता हूँ तुम्हे एक और इसे ओपर एक और लीडर add करना चाहरा हूँ इससी के ओपर लिकना चाहरा हूँ यहाँ पर मैं जस्ट click करूंगा नहीं हाँ पर दीखें तो इसके corner से जहां से यह, इस corner से एक और में रपस लिखाव आ गया, अब इसमें कुछ और भी add करने चाहरा है, कुछ और add कर सकता हूं, जहां जहां पर आपने add करने है, तो यह add होते है, multiple add के लिए में रपस use होते है, और दुबारा से मैं यहां पर quick leader पर दुबारा click करता ह तो only मैंने यहां पर leader पर click करने है, और यहां से मैं, इसके ओपर discuss करना है, तो इसको भी आप यहां से लिख लें, यह big circle है, जो भी चीज़ आपने लिखने हैं, आप यहां पर लिख सकते हैं, तो यह function होते है, leader का, तो इसके ओपर हम next lesson में complete discuss करेंगे, next आप पास जी, उसक आप यहां के बारे में complete लिखना चाहरे हैं, देना चाहरे हैं, कोई table बगरा, बना के उसके बारे में लिखना चाहरे हैं, तो आप उसके लिए यह चीज़ यूज़ करते हैं, तो यह आपको मिलेगा, जी, यहां पर, मैं search करता हूँ के कहां पर ही, तो यहां पर यहां पर तो यहां पर आपने फर्स्ट इस बटन पर क्लिक करना तो यह देखें, ट्रॉल्रेंस लिखा और नजर आ रहा होगा आपको, अब इस ट्रॉल्रेंस के उपर मैंने क्लिक किया, और मैं यहां पर जो भी चीज लिखना, मैं for example लिखता हूँ, अली, टैब प्रेस करेंगे, नेक्सल में चल जागा, उस्मान, one two, one four, one one, फॉर हमिलेटी होती हो, उमर, अली, one one, one two and one, 21 में लिखती हैं तो यहां पर, उसके लाएं यहां पर दो चीज़ हैं, एक तो option यहां पर यहां पर यह है, कि अगर आप चाहते हैं, कोई सिंबल ना है, यहां पर देखें, करेंगे यहां पर तो देखें मैं इस पर just click करूँगा तो देखें मेरे पस अली उस्मान और इसके बार में यहां पर देखें यहां पर complete detail लिखी भी है तो यह function होता जी टॉल्रेंस का देख सकते हैं नेक्स लेसन में हम इसके ओपर भी थोड़े डिसकस करेंगे और इसके बाद हमार पस टॉल्रेंस के बाद next है जी आप पस center mark तो center mark क्या होता है center mark आपका होता है मैं circle लेता हूँ एक इस circle का center mark मुझे नहीं पता कौन सा center mark है तो उसके लिए आप यहां पर इस button पर क्लिक करेंगे और just आपने click करना है तो आपको देखें center mark यहां पर मिल गया यह देख सकते हैं तो यह आपको center mark मिल गया आप इसके ओपर रिकोर जरकर ड्रौ करना चाहना तो आप यहां से draw कर सकते हैं देख सकते हैं उसके बद ही center mark के dimensional edit डैमेंचनल एडिट यह होता है वह आप डी जब इंटर करते हैं डी इंटर करते हैं यहां पर देखें यह सारे आगे यह dimensional edit होती है मुलपस देख सकते हैं और यहां पर modify में जाके तो आप नहीं हैं से चेंज करनी ऊती आ है और यह सारे हम ने आपके चीज़ बताई थी primory में आपने जाके क्या करने है तो यह द इमेंशन एड़िट है उसके लाबा डामेंशन एड़िट करने के लिए आप dimension added mean आपने dimension के ओपर कुछ लिखना है तो उसके लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं और यहां पर देखते हूं कि dimension added का कोई objects है मरपस यहां पर तो नहीं है अब date का function है dimension added का function नहीं है जी देख सकते हैं यहां पर नहीं है तो यह होता है dimension added mean आपने dimension जो देनी है आपने कौन्सी dimension देनी है वह आप यहां से दे सकते हैं उसके लावा एल इंटर करता हूं में dimension added का को तरीका भी है वो ही है कि आपने for example इसमें करना चाहरे है तो आप उसके लिए मैं इसको dimension देता हूं सबसे पहले तो मैं यहां पर linear dimension देता हूं देखें चार इंच ने वारपस दे रहे हैं यहां पर size इसका मैं कम करना चाहरा हूं यहां से size बढ़ाता हूं अब देखें इसका size कम हो गया मैं size इसका ज्यादा बढ़ा करना चाहरा हूं कि मुझे सही clear नजर आए तो उसके लिए आप dim scale यूज करते हूं इंटर ना एंटर डेम स्केल जीरो फूट और वन इंच है तुम इसके डेम स्केल बढ़ाता हूं मैं चाहता हूं यह 6 इंच आज है मरपस 6 इंच इंटर करता हूं अब 6 इंच है इसका scale तो आगया लेकिन अपडेट नहीं हो तो इसको अपडेट करने के लिए आप यहां पर अपडेट पे क्लिक करेंगे यह दिखें अपडेट का बटन है अपडेट का फंक्चन है क्लिक करेंगे इस पर और अपनी डेमेंचन को select करके right-click करें तो देखें यह वरपस size का change होगी है तो यह भी इसका जो होता है edit होता है टेक्स editing करना चाहा है तो इसकी text editing की double click करें यहां पर double click किया मैंने dimension की text पे और इसकी editing करना है तो double click करें आप dimension की text पे दीखें चाहिए विद्भार आपको बताता हूँ double click करता हूँ मैं तो मेरे पास एक property open होगी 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 देख सकते हैं इसमें जाके मैं इसके text में editing कर सकता हूँ editing के है कि आप यहां से size बढ़ाना है size बढ़ा सकते हैं आप यहां पे इसके match करना चाहरें import करना चाहरें text bold हो सकता है underline करते है underline हो जाएगा और इसके लाबा यह सारे है मैंने इस चीज़ के उपर discuss किया था complete मैंने तो आप यहां से complete जो है तो हमने जो text के ओपर discuss किया थो text में complete यह मैंने ribbons आपको समझाया था किसका function क्या और इस पी काम किस तरह किया जाता है तो आप उसको देखे था कि आपको असानी से समझा जाएगी उसलिए color आपने change करने है तो आप dimension color change कर सकते हैं देख सकते हैं तो यह था जी dimension में text को add कैसे किया जाता है dimension text edit के बाद है update dimension जो भी update किया मैंने और dimension style वह ही है d enter करते हैं देखें dg में enter करता है dimension style आ गया यहां पर देखें लिखाव है dim style देख सकते एंटर करें तब यहां से dimension style modify में जाके dimension की style change कर सकते हैं अब dimension style में क्या जी line type है line type आप देखें dimension की line आप चाहते हैं कौन सी हो जी line तो उसके लिए upload पे क्लिक करें आप चाहते हैं जिसमें line हो dimension के लिए जो line use की जाए वो यह वाली होने चाहिए batting ok कर तो महीं यहां पर अब dimension के लिए batting वाली line होगी use और ok कर तो यहां पर और line की weights कितनी होने चाहिए तो आप यहां से line weights चाहिए करें इसको ok करें नहीं हाँ पर set current and close करें यहां पर अब मैं इसको update करता हूँ dimension को देखें इसकी dimension की line का style भी change होगा देख सकते हैं तो यह dimension की line अब हमेशे ऐसी रहेगी तो यह dimension style में इसकी वजह से होगा है उसलिए modify बे click करता हूँ modify में दबारा में इसको normally करना चाहरा हूँ तो मैं यहां से zero करता हूँ और by layer करता हूँ इसको इसको भी by layer करूँगा ok color टेक्स का color वह भी line का type, text, color इस सारी चीज़ आप यहां से change कर सकते ok करता हूँ set current and close करता हूँ अब दबारा इसको update करता हूँ update करके right click करता हूँ अपनी normal position पर आगे दबारा तो यह 30 इसके style change कर सकते हैं आप यहां से तो यह था ही dimension के ओपर discuss किया हमने और उमीद करता हूँ आपको इस lesson की समझा ही होगी इंचलर next lesson में मिलते हैं कुछ नए नए tools के साथ तब तक अपने बहुत सेरा ख्यार रखेगा अपनी दौाओं में याद रखेगा खुदा हाफिज किर दो यहाँ काथज कि अपने छ्राइब काथभार फट्ड़न ज्यक्तव 9.7.7.7.7.6